Hello students, this is Pari Singh और आज मैं आप लोगों के लिए इतिहास विषय में हड़प्पा सभ्यता यानी सिंधु सभ्यता का चैप्टर लेके आई हूँ। इस चैप्टर से आज हम देखेंगे आ, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि हमारे एग्जाम्स के लिए बहुत ज़रूरी हैं। आज हम इस पर पढ़ेंगे सिंधु सभ्यता का विकास कैसे हुआ, इसका विस्तार कैसे हुआ, ऐसी कौन कौन सी परिस्थितियाँ थी जिसमें इसका विनाश हो गया, या फिर सभ्यता कहाँ तक विकसित हुई, किन और इन सब कारणों की चर्चा हम आज अपने इस क्लास में करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। लेकिन उससे पहले आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि मेरी जितनी भी वीडियोस आएँ आपको उनका नोटिफिकेशन आसानी से मिल जाए। चलिए शुरू करते हैं। सिंधु सभ्यता के पूर्व भारत का इतिहास ऋग्वैदिक काल से माना जाता था। सिंधु सभ्यता की सर्वप्रथम जानकारी 1826 में चार्ल्स मर्सन ने दी थी, किंतु उस समय सभ्यता की खोज नहीं की जा सकी। 1853 में कनिंघम ने hadappa ki khoj बौद्ध रूप बौद्ध विहार के रूप में की थी, लेकिन तब इसका कोई महत्व नहीं जान सका। 1856 में बटन बंधुओं ने इसकी सूचना दी, परंतु तब भी इसको कोई समझ नहीं सका। अब 1921 में दयाराम साहनी ने हड़प्पा की खोज की तथा 1922 में राखलदास बनर्जी ने मोहनजोदड़ो की खोज की। जब 1856 में बर्टन बंधुओं ने इसकी खोज की थी तब रेलवे लाइन का काम चल रहा था, जो लाहौर, सॉरी मैं मिस कर गई, रांची से लाहौर रेलवे लाइन बिछाते हुए जब तो ईंटों का साक्ष्य मिले थे, ईंटों की सूचना सूची सूची मिली थी, तब वहाँ से बर्टन बंधुओं ने इसकी सूचना दी थी, लेकिन कोई महत्व इसकी इस जानकारी का कोई महत्व महत्वता नहीं थी। आगे देखते हैं भौगोलिक विस्तार। अब हम हड़प्पा सभ्यता के भौगोलिक विस्तार की बात करेंगे। तो भौगोलिक विस्तार को देखते हैं। यह सभ्यता जो हड़प्पा सभ्यता है उसका विस्तार उत्तर में जम्मू के मांडा से लेकर, ये मांडा चिनाब नदी, मांडा से लेकर दक्षिण में प्रवरा, प्रवरा नदी, प्रवरा जो नदी है वो नर्मदा की सहायक नदी है, के तट पर स्थित दायमाबाद तक और पश्चिम में बलूचिस्तान के मकरान तट पर स्थित सुतका इंदौर से लेकर पूर्व में, यहाँ पर पूर्व में, ये थोड़ा इधर हो गया है, I am sorry, पूर्व में उत्तर प्रदेश के आलमगीरपुर तक फैली हुई है। <coughs> सॉरी स्टूडेंट्स, प्राचीन सभ्यताओं में से यह सबसे विस्तृत सभ्यता थी। वहीं अगर देखा जाए तो इसका आकार जो क्षेत्र था वो त्रिभुजाकार था और जो इसका क्षेत्रफल था लगभग बारह बारह लाख निन्यानवे हज़ार छः सौ वर्ग किलोमीटर है और प्राचीन मिस्र और मेसोपोटा की मेसोपोटामिया सभ्यताओं में से सबसे बड़ी सभ्यता है। वहीं रेडियो कार्बन सी फोर्टीन की पद्धति के आधार पर इसका काल twenty three twenty three hundred fifty ईसा पूर्व से लेकर one thousand seven hundred fifty ईसा पूर्व के बीच है। तो आगे देखते हैं हड़प्पा की तिथियों का क्रम। सभी विद्वानों का मत अलग अलग है हड़प्पा की तिथियों के बारे में। कुछ का देख लेते हैं हम। रेडियो कार्बन तिथि सी फोर्टीन के द्वारा जॉन मार्शल ने हड़प्पा सभ्यता का काल 2350 और 1750 ईसा पूर्व सर्वमान्य है। अन्य विद्वानों के अनुसार फर्स्ट माधव स्वरूप वत्स 3500 से लेकर 2700 बीसी, डीपी अग्रवाल 2300 से लेकर 1700 बीसी, व्हीलर के अकॉर्डिंग 2500 1500 बीसी और अर्नेस्ट मैके के अकॉर्डिंग 20 2800 से लेकर 2500 बीसी। यहाँ बीसी का मतलब होता है बिफोर क्राइस्ट। आगे देखते हैं हड़प्पा। मैंने सभी स्थल्स को अलग अलग मेंशन किया हुआ है, अलग अलग स्थल्स के जो भी पॉइंट्स हैं अलग अलग मैंने मेंशन किए हुए हैं। हड़प्पा को देखते हैं। चलिए शुरू करते हैं हड़प्पा। वर्तमान में पाकिस्तान रावी नदी के बाएं तट पर स्थित है। यहाँ से अन्नागार और पंद्रह छोटे छोटे कमरे मिले हैं जिन्हें श्रमिक आवास कहा जाता है। इसी के पास सोलह भट्टियाँ भी मिली हैं जहाँ धातु गलाने का काम होता था। हड़प्पा नगर टीलों में विभक्त था। यहाँ नगर टीले दक्षिण में अंक कब्र आर थर्टी फाइव मिला है। इसमें कब्रों की संख्या फिफ्टी सेवन थी, लेकिन उत्खनन के दौरान बीस क्षतिग्रस्त हो गई। इसकी खोज व्हीलर ने की थी। कांसे का आईना, शंख का बैल, पीतल का एक्का यहाँ की विशेषताएं हैं। आगे देखते हैं पशु की आकृतियाँ। यहाँ गधे की हड्डियाँ मिली हुई हैं, खरगोश, गिलहरी, सांप की संयुक्त मूर्तियाँ मिली हैं। कुत्ता खरगोश को पकड़े हुए है, कुत्ते द्वारा हिरन पर आक्रमण भी हुआ है। मोहरों की बात की जाए तो हड़प्पा में सर्वाधिक ठप्पामार मोहरें मिली हैं। अंक मोहर में योनि से पौधा निकलते हुए दिखाया गया है। मूर्तियों की बात की जाए तो मछुआरे का साक्ष्य मिला हुआ है, पत्थर की मूर्ति मिली हुई है, आटा गूंथते हुए महिला का चित्र मिला है, दुग्ध एवं द्रव मुद्रित अंकन मिला है। वहीं हड़प्पा की बात की जाए तो हड़प्पा से सर्वाधिक जो मूर्तियां मिली हुई हैं वो पुरुषों की मूर्तियां मिली हुई हैं और उत्तर पश्चिमी क्षेत्रों से महिलाओं की मूर्तियों के साक्ष्य मिले हुए हैं। आगे शुरू करते हैं मोहनजोदड़ो। मोहनजोदड़ो का अर्थ है मृतकों का टीला या फिर प्रेतों का टीला। मोहनजोदड़ो की बात की जाए तो यह सिंधु के पाकिस्तान, सिंधु के, सॉरी, सिंधु का बाग या फिर यह पाकिस्तान के सिंधु क्षेत्र में सिंधु नदी के दाहिने तट पर स्थित है। इसकी खोज 1922 में राखलदास बनर्जी ने की थी। नगर नियोजन की बात की जाए तो पुरातात्विक साक्ष्यों का संदेश संकेत है। मोहनजोदड़ो सात पर बसा हुआ है। प्रमुख इमारतें बृहद स्नानागार, अन्नागार, समावन बृहद स्नानागार हैं। यहाँ किसी भी कब्र की सूचना नहीं है।
स्नानागार की बात की जाए तो यहाँ स्नानागार में ताल, बीच में तालाब है, सीढ़ियाँ दक्षिण पश्चिम की ओर व्यवस्थित हैं और उत्तर पूर्व की ओर पानी जाने का प्रवेश व्यवस्था की गई है। तालाब के छोटे छोटे किनारे भी, तालाब के किनारों, सॉरी, तालाब के किनारों पर छोटे छोटे कमरे भी हैं और उत्तर दक्षिण दिशा में सीढ़ियाँ भी हैं। और जॉन मार्शल ने इसे तत्कालीन विश्व का सर्वाधिक आश्चर्यजनक संरचना बताई है। नगर टीला तो यहाँ परंपरागत था, परंतु यहाँ की मुख्य बात ये थी कि यहाँ किसी भी कब्र गृह की सूचना नहीं मिली है, जो कि मैंने यहाँ पे मेंशन भी किया हुआ है। पशु आकृति की बात करें तो एक बंदर जिसकी बाहें हिल रही हैं, पालतू भैंस के साक्ष्य मिले हैं, हाथी की सिर की हड्डी, भेड़ हाथी की संयुक्त मूर्ति मिली है। एक मोहर पर कटोरे मुंह में किए हुए सांप का अंकन है। मोहरों की बात करें तो यहाँ सर्वाधिक मोहरें पशुपति की मिली हुई हैं। इनकी खोज अर्नेस्ट मैकी ने की थी। यहाँ सर्वाधिक मोहरें प्राप्त हुई हैं। अन्य फैक्ट्स की बात की जाए तो प्रस्तर योगी की व प्रस्तर वृषभ की मूर्ति मिली है। मोहनजोदड़ो से बयालीस नरकंकाल मिले हैं। एक चांदी के कलश से कपड़े के बने हुए कुछ टुकड़े मिले हैं। कांसे की नर्तकी जिसे मोहनजोदड़ो ने सबसे प्रमुख कलाकृति मानी जाती है, जिसे मोहनजोदड़ो की सबसे प्रमुख कलाकृति मानी जाती है। यहाँ जो बयालीस नरकंकाल बिखरे हुए मिले हैं, इन नरकंकालों के बारे में व्हीलर ने बोला था। व्हीलर ने कहा था कि यह आक्रमण आर्यों के आक्रमण का सिद्धांत को प्रस्तुत करते हैं, लेकिन वहीं नवीनतम शोध के अकॉर्डिंग आर कैनेडी ने पता किया कि इन व्यक्तियों की मृत्यु तो आक्रमण से नहीं बल्कि बीमारी से हुए, जो कि बीमारी मलेरिया थी। तो स्टूडेंट्स यहाँ तक हमने कंप्लीट किया है। बाकी का जो चैप्टर है हम इसे अपने सेकंड पार्ट में कंप्लीट करेंगे। अभी इसमें बहुत सारे स्थल्स के बारे में हम चर्चा करेंगे, लेकिन वो हम अपनी अगली क्लास में कंप्लीट करेंगे। आई होप आपको मेरी क्लास अच्छी लगी हुई। प्लीज़ मेरी क्लास को लाइक पूरा देखें और मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। Thank you students. और अगर कोई भी क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट भी कर सकते हैं। Thank you students, bye.